और सुहाने मौसम का मजा लेने टोरिष्ट दूर दूर से यहां खिंचे चले आते हैं। माउंट आबू केवल आज से ही नहीं, बहुत पुराने समय से ही लोगों को लुबाता आया है। राजस्थान के सिरोही जिला मुख्याले से 85 किलोमेटर और जहीलों की नगरी कहे जाने वाले शहर, उदैपुर से करीब 180 किलोमेटर की दूरी पर हरी भरी पहाडियों के बीच मौजूद है, राजस्थान का एकलावता हिल स्टेशन माउंट आब लोगों को लुबाता आया ह उस समय में भी जब राजा महराजा या राजगरानों के लोग जब भी राजस्थान की जबरजस्थ गर्मी से बदहाल हो जाया करते थे तो उनकी सबसे पहली पसंद माउंट आबू ही हुआ करती थी, यहां दिलवाडा के मंदिरों में मौजूद 11 और 13 सताबदी की प्रमुख तीर तस्थान भी हैं कि उन्ची उन्ची पहाड़ियों के दक्षडी किनारों पर पसरा या हिल स्टेशन अपने ठंडे मौसम और चारों तरफ फैली पेड़ पौधों की हर्याली की वज़े से देश भर के टूरिष्ट की पसंदीदा सैरगाह बन गया है वही प बीच से होकर गुजरना होता है और वही यहां रास्तों के दोनों तरफ मौजूद बड़ी बड़ी चट्टानों और हरे भरे बेड़ पौधों के बीच से होकर गुजरना भी एक अलग सा है हनीमून पॉइंट यह जगह संसेट पॉइंट से महज 2 किलो मिटर की दूरी पर है जब आप यहां पहुँचेंगे तो आपको अपने आप मालूम हो जाएगा कि इस जगह को हनीमून पॉइंट क्यों बोलते हैं यहां की घाटियां और हरे भरे मैदान इतने खुबसूरत हैं कि किसी का भी मन मोह लें सायद यही वज़ए तो दोस्तों अब आईए जान ल गुरू शिखर समुद्र तल से करीब 1722 मेंटर उंचा है यहां पहाड की उंची चोंटी पर खड़े होकर जब हम नीचे और आसपास के नजारे देखते हैं तो लगता है मानो हम किसी और ही दुनिया में आ गये हों जहां सब कुछ खोबसूरत राजिस्थान के माउंट आबू में 3937 फुट की उचाई पर इस्थित है नकी जील जो लगबग 2.5 किलोमिटर के दायरे में फैली हुई है चारों तरफ उंचे उंचे पहाडों, हरी भरी वादियों और खजूर के लंबे-लंबे पेडों से गिरी हुई यह जील खुल मिला कर देखें तो लगता है माउंट आबू के में मार्केट से करेब धाई किलोमिटर दक्षिड दिसा में जाने पर हनुमान जी का एक मंदिर आता है जहां इस मंदिर से जब हम करीब 700 सेड़िया नीचे उतरेंगे तो हमें मिलेगा वसिस्थ जी का खुबसूरत आस्रम और यह प्रॉड रॉक दरसल एक चटान है जो नक्की जील से बस कुछी दूरी पर इस्थित है इस चटान की खास बात यह है कि यह देखने में बिलकुल मेंधक जैसा लगता है और अपनी इसी अनोखी आकृती के चलते यह चटान सैलानियों का ध्यान अपनी और आकरशित करता है माउंट आबू वाइल लाइब सेंचरी माउंट आबू में लगभग 228 वर्ग किलो मेटर चेतर को यहां की गौवर्मेंट द्वारा वाइल लाइब सेंचरी घोसित कर दिया गया था यहां इस अभियारन्य में पेड बौधों की बहुत सारी प्रजादियां आपको देखने के लिए मिल जाएंगे साथ ही यहां आपको वन्य जीवर महादेव टैंपल देव वाड़ा से करीब 8 किलो मेटर दूर इस्थित अचल गड़ में अचलेश्वर महादेव का प्रशद मंदिर है यहां भगवान सिव के पैर के अंगूठे का चिन्न है जिसकी पूजा की जाती है यहां के इस मंदिर में पीतल का बना हुआ विशाल नंदी भी है और एक विशाल त्रिशूल भी यहां इस मंदिर में माउंट आबू तक आप पहुँचेंगे कैसे? आईए यह यह भी जान लेते हैं यहां माउंट आबू से जो सबसे करीब एयरपोर्ट है वो है उधैपुर जो माउंट आबू से 185 किलोमेटर दूर है वहीं एहमदाबा के लिए सबसे अच्छा समय आप के लिए कौन सा रहेगा आईए यह भी जान लेते हैं वैसे तो यहां पूरे साल भर आया जा सकता है लेकिन अक्सर लोग गर्मियों में यहां आते हैं यहां पर साल के हर महीने साम और रात की समय मौसम बिलकुल ठंडा हो जाता है और वहीं अगर कडाके की सर्दियों का महीना हो तो यहां नक्की जिल का पानी पूरी तरह जम भी जाता है तो 67 किलोमेटर दूर है अगर रेल मार्ग की बात करें तो आबू रोड माउंट आबू का सबसे नजदी की रेलवे स्टेशन है जो मात्र 28 किलोमेटर की दूरी पर है अगर आप सड़क मार्ग से यहां आना चाहते हैं तो सबसे नजदी की सहर उदैपुर यहां से बस 185 किलोमेटर की दूरी पर है और उदैपुर से इसवाल गोगुंदा एरपूर्ट 235 किलोमेटर दूर है जबकि जोदपुर एरपूर्ट 266 किलोमेटर दूर है अगर आपको हमारा इस वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, सबस्क्राइब करें और अब आप हमसे फेस्बुक और इंस्टाग्राम पर भी जुड़ सकते हैं जिसके लिंक हमने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिये हुए है